हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel study circle 24 में। तो डियर स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके अगस्त महीने का जो असाइनमेंट है उसका आंसर देखेंगे और कक्षा बारहवीं सब्जेक्ट है economics यानी अर्थशास्त्र, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं। इससे पहले यदि आप चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर दें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ठीक है, जिससे कि आप लोगों के साथ साथ आपके दोस्त जो हैं उनका भी हेल्प हो सके। चलिए प्रश्न देखते हैं। यहाँ पास पहला प्रश्न दिया गया है, समष्टि अर्थशास्त्र व्यष्टि अर्थशास्त्र में कैसे भिन्न है समझाइए। तो समष्टि अर्थशास्त्र एवं व्यष्टि अर्थशास्त्र में आपको अंतर बताना है, तो यहाँ से आप अंतर लिख सक लिख सकेंगे, ठीक है। आपके पास देख सकते हैं यहाँ पास दिया हुआ है समष्टि अर्थशास्त्र और व्यष्टि अर्थशास्त्र, जिसमें कि समष्टि अर्थशास्त्र में संपूर्ण अर्थशास्त्र की आर्थिक इकाइयों का अध्ययन होता है, जैसे राष्ट्रीय आय, कुल उप, उपभोग और सामान्य कीमत स्तर। इसी प्रकार से व्यष्टि के लिए व्यष्टि अर्थशास्त्र में व्यक्तिगत स्तर पर आर्थिक समस्या का अध्ययन किया जाता है, जैसे एक उपभोक्ता, एक उत्पादक, एक फर्म। नेक्स्ट, इसी प्रकार से दूसरा पॉइंट, तीसरा और चौथा, पांचवा, इस पॉइंट को भी आपको करना है। ओके, चलिए अब नेक्स्ट देख लीजिए, प्रश्न नंबर दूसरा है आपके पास। यहाँ पर देख सकते हैं कि विभिन्न अर्थव्यवस्थाओं या अर्थ व्यवस्थाओं में केंद्रीय समस्याओं का समाधान कैसे होता है। तो इसका आंसर आप यहाँ से लिखेंगे बाजार अर्थव्यवस्था, ठीक है, पहला पॉइंट। और दूसरा पॉइंट आप देख सकते हैं यहाँ पास लिखेंगे केंद्रीय योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था, ठीक है। नेक्स्ट देखिए अगला पॉइंट मिलेगा आपको, वीडियो को पॉज करके लिख लीजिएगा। अगला पॉइंट है मिश्रित अर्थव्यवस्था। ओके, चलिए अब अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। डियर स्टूडेंट्स, इस, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको सारे वीडियो के लिंक मिल जाएंगे, तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक बार जरूर चेक कीजिएगा, या फिर आप वीडियो के playlist पर भी जाकर देख सकते हैं, आपको सारे असाइनमेंट के वीडियो के लिंक दिए गए हैं, तो आप वहाँ भी देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए प्रश्न नंबर तीसरा देख लीजिए, उत्पादन संभावना वक्र से क्या अभिप्राय है, इस वक्र के प्रयोग से केंद्रीय समस्या का क्या उत्पादन करें को स्पष्ट कीजिए, ठीक है। तो इस प्रकार से इसके आंसर को आप लिखेंगे, स्क्रीनशॉट कर लीजिए या वीडियो को पॉज करके भी लिख सकते हैं आप।
तो चलिए इसका एक यहाँ पास आप जो ग्राफ देख रहे हैं इसे आपको बनाना है, ये ग्राफ आपको कंप्लीट करना है यहाँ से। ओके, तो नेक्स्ट देख लीजिए अब आगे के लिए, फिर इसके नीचे आप इसको कंप्लीट करने के बाद यहाँ से लिख लेंगे, यदि सारे साधन गेहूं के उत्पादन पर खर्च किए जाएं, इसके आगे आप पूरा यहाँ कंप्लीट करेंगे। ठीक है, अब देखिए अगला प्रश्न है आपके पास। तो डियर स्टूडेंट्स, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो आपको व्हाट्सएप ग्रुप और telegram channel का लिंक दिया है, जहां आपको telegram channel पर आपको इसका पीडीएफ भी अवेलेबल करा दिया जाएगा। ठीक है, तो आप चाहें तो telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं। प्रश्न चौथा देख लीजिए, एक उदाहरण की सहायता से अवसर लागत की अवधारणा को स्पष्ट कीजिए। ठीक है, तो इसे आपको बताना है, यहाँ से आप वीडियो को पॉज करके लिख सकते हैं इसे। देखिए यहाँ पर दिया हुआ है साधन एक निश्चय मात्रा विकल्प है, गेहूं मूल्य है, फिर गेहूं मूल्य पाँच लाख, फिर मशीन मूल्य, मशीन उत्पादन का त्याग और पाँच लाख मूल्य के गेहूं को अवसर लागत, फिर है अवसर लागत एवं उत्पादन संभावना वक्र, इसे आप लिखकर इसे दर्शा देंगे। ओके, चलिए नेक्स्ट आपके पास क्वेश्चन है पांचवा, सीमांत अवसर लागत क्या है। ठीक है, सीमांत अवसर लागत क्या है, इनके बढ़ने के कारण लिखिए। तो सीमांत अवसर लागत ये बताइए आप कि एक वस्तु एक्स की सीमांत अवसर पर लागत किसी दूसरे वस्तु वाई की वह मात्रा है जिसे एक्स की वस्तु एक अतिरिक्त इकाई का उत्पादन करने के लिए छोड़ना पड़ता है। ठीक है, इसके आगे से फिर यहाँ से लिख लीजिएगा कि सीमांत अवसर लागत बढ़ने के कारण, दो कारण दिए गए हैं, असीमित आवश्यकताएं और सीमित या दुर्लभ साधन। ओके, चलिए नेक्स्ट। तो इस प्रकार से ये सारे आंसर आपके यहाँ पास कंप्लीट हो गए। ठीक है, तो इस प्रकार से आपको कंप्लीट करना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए। ओके, तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, best of luck.